मुख्य मत्री पुश्कर सिंग धामी ने दिल्ली दौरे के दौरान उद्यमियों से समवाद किया सीम धामी ने उद्यमियों को उत्राखन में उत्राखन को अपने कर्म भूमी बनाने का अबान किया सीम धामी ने उत्राखन को देश में तेज़े से विकास करने वाला राज्य बताया सीम धामी ने कहा कि उद्यमी ही हमारे राज्य के ब्रांड एमबैसडर है समवात के दौरान प्रमुक उद्यमी ने भी अपने सुझाव रखे साथ ये उन्होंने राज्य में निवेश पर सहमती भी जताई हर प्रकार से ये अउसर दिया है कि वहाँ जरूर जो है आप किसी ने किसी रूप में अपना युगदान करें और बहुत सारे जहां देखें आज हमारे यहां पर चार धाम हैं चार धाम के अलावा हरिदवार रिसी केस मा गंगा का गौमुक यमना जी का अनेक उन नदियां सारदा जी महाकाली जी सर्यू अनेक उन नदियां परवतों से आच्छा दिद और बनों से आच्छा दिद जिदर देखें आप 71 परसेंट अभी जो हमारी लेंड है टोटल इस दुनिया को कहीं न कहीं अच्छी वायू देने का काम अच्छा पर्यावरण देने का काम और टेहरी डेम गंगा यमना जैसी हमारी अनेकों नदियां जो हमाले से निकलती हैं वो सभी को जहां पेजल भी देती हैं सीचने का काम भी देती हैं सुद्ध वायू देने का भी का करती है तो ये भूमी उत्रा घंडी है इसके साथ साथ जहां चार धाम आप लोग चार धाम के बारे में जानते हैं चार धाम हमारे हैं और चार धामों में बहुत काम हो रहा है पहले आपका वहाँ जाना इतना कठिन था कि लोग जा नहीं पाते से क्योंकि बड़ी कठिन यात यात्रा होती थी सडकें भी बड़ी खराब होती थी आज जैसा डक्टर संदू साफ ने यहां से बताया आपको कि कुछी समय बाद आप दो गंटे में दैरादून पहुंचेंगे दो ही घंटे में आप रिशी केस भी पहुंच जाएंगे और रिशी केस पहुंच जाएंगे पहले यह यात्रा कई दिनों की यात्रा होती थी अब ये कुछ घंटों की यात्रा हो गई है यहां चार धाम में केदार नाज जी का पुनो निर्माण का काम आप सब को पता हैं कि नया केदार बन गया है 2013 की जो आपदा आई थी उस आपदा में बहुत मुक्सान हो गया अधिकांस काम हम कर लेंगे बदरीनात पर मास्टर प्लान पर काम चल रहा है और हेमकुंड साफ जहां की यात्रा आते दी कठिन है तीन दिन चार दिन लग जाते हैं बुजरुग लोगों के लिए और कठिन होती है जिनका सारे जी रूप से थोड़ा कमजोर है उनके लिए और कठिन होती है लेकिन हमारे प्रधान मंत्री जी ने आधनी मोदी जी ने वहां के लिए रोप पे की व्योस्ता कर दी है आने वाले समय में वहां रोप पे लग जाएगा उसकी सिला नयास हो गया है उसका के दाना जाना